नमस्कार सारी काज वर्ड में आपका स्वागत है आज की रेसिपी आम पन्ना गर्मियों में आम पन्ना अम्रित समान है गर्मियों में लूओ और डिहाट्रेशन से बचने के लिए इससे अच्छा चीज कुछ हो ही नहीं सकता है बाहर के कोल रिंग्स और सॉब रिंग्स पीने से अच्छा है आप घर में आम पन्ना बनाईए और गर्मियों का मजा लीजिए तो चलिए बनाते हैं आम पन्ना आम बनाने के लिए हमने लिया है दो कच्छे आम ये चीनी पाउडर है और ये जीरा और अजवाइन को भून के उसका पाउडर बनाए है थोरा सा मेंट लीव और ये काला नमक सबसे पहले हम ये आम को बॉइल करेंगे आम को हम एक कप पानी डालके कुकर में उसको बॉइल कर लिया है दो सीटी लगा के अब ये ठंडा हो गया है इसका आब हम पल्प निकाल लेंगे और अब इसको इसको चान लेंगे इसको अच्छे से दवा दवा के रचान लेंगे ताकि सारा जूस इसमें निकल जाए पूरा इसका निकल गया और अब इसमें हम मिलाएंगे जीरा और आजवान का जो भूना पाउडर है उसको मिलाएंगे एक चमच एक चमच काला नमक सबको अच्छे से मिला देंगे इसको आप स्टोर करके भी रख सकते हैं शिशे कजार में स्टोर करके ऐसा बना के रखिए अगर आप चाहें तो इसमें चीनी भी इसी समय एड़ करके रख सकते हैं चीनी पाउडर डाल दीजेगा एड़ करके बट इसको ऐसे ही रखिए क्य करते हैं आम पन्ना को कि सब करते हैं एक चमच चीनी डालिएगा चीनी आप अपने टेस्ट के अनुसार डालिएगा एक चमच जो दो चमच जितना आपको जरूरत पर है और अब इसमें यह जू जूस बना हुआ है उसको डालिए वन फोर्थ डालना है ग्लास में और अब इसको अच्छे से मिला देगे और अब इसमें आइस क्यूब डाल देंगे और फिर प्लेन पानी इसमें डालेंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे हमारा आम पन्ना बनके रेडी है और इसको लास्ट में मिंट लीप से गार्नेसिंग करेंगे तो यहां आम पन्ना बन के रेड़ी है बहुत ही अच्छा बहुत ही हेल्दी गर्मियों के लिए बहुत अच्छा तो बनाईए पीजिए और अपने अनुभव हमें कमेंट करके बताईए और अगर आपको हमारी यह रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले और तब तक के लिए हम मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ नमस्कार धन्यवाद